हेलो बच्चों, मैं मारुति पाठक, Resonance में फिजिक्स टीचर। तो देखो, आज 25 June 2022 को जेईई मेंस का Evening Shift का जो पेपर हुआ था उसका एक बार एनालिसिस कर लेते हैं। जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन हमको पता चले, 24 क्वेश्चन हमको पता चले, तो उसका एनालिसिस एक बार कर लेते हैं। तो 24 जो क्वेश्चन थे उसमें इलेक्ट्रोडायनेमिक्स के 6 क्वेश्चंस आए थे, जिसका वेटेज अप्रोक्सीमेटली 20% था। इसमें एक क्वेश्चन अल्टरनेटिंग करंट, एक क्वेश्चन कैपेसिटर, दो क्वेश्चन करंट इलेक्ट्रिसिटी, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड और एक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का था। वैसे ही हीट ट्रांसफर के 3 क्वेश्चन आए थे, उसमें 2 क्वेश्चन तो कैलोरीमेट्री और थर्मल एक्सपेंशन और एक थर्मोडायनेमिक्स का था। वैसे ही मैकेनिक्स के 8 क्वेश्चन आए थे, मतलब मैकेनिक्स का वेटेज काफ़ी ज़्यादा था, ऑलमोस्ट 27% था, जिसमें सर्कुलर मोशन के 3, एक मेजरमेंट एरर एंड एक्सपेरिमेंट का आया था। वैसे ही एक रेक्टिलिनियर मोशन, एक रिजिड बॉडी और एक प्रोजेक्टाइल मोशन का क्वेश्चन था। वैसे ही मॉडर्न फिजिक्स के टोटल 5 क्वेश्चन थे, जिसमें एक न्यूक्लियर फिजिक्स, 2 सेमीकंडक्टर और 2 एटॉमिक फिजिक्स के थे। ऑप्टिक्स के 2 क्वेश्चन थे, जिसमें एक ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स और एक वेव ऑप्टिक्स का था। मतलब कहने का मतलब है कि इसमें भी मैकेनिक्स और इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का सबसे ज़्यादा वेटेज रहा था। अब चलो एक बार 11th और 12th के जो क्वेश्चन है उसका भी वेटेज वाइज एनालिसिस देख सकते हैं। तो हमको टोटल 24 मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन पता चले थे, उसमें 11th क्लास के तो 11 क्वेश्चन थे और 12th क्लास के 13 क्वेश्चन थे। दोनों का वेटेज अप्रोक्सीमेटली सेम है, लेकिन फिर भी 12th क्लास का वेटेज थोड़ा सा ज़्यादा ही रहता है। उसके बाद अब हम डिफिकल्टी लेवल भी देख सकते हैं। तो जो 24 क्वेश्चन हमको पता चले थे उसमें 15 क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इजी थे, बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन थे। उसके बाद 9 क्वेश्चन थोड़े से मॉडरेट थे और इस पेपर में जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन पता चले थे उसमें डिफिकल्ट क्वेश्चन कोई भी नहीं था। मतलब ये पेपर बहुत ज़्यादा इजी था, बहुत ज़्यादा स्कोरिंग था, जिसमें तुमको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करने थे। तो यही थोड़ी सी एग्ज़ाम देने में स्मार्टनेस रखना कि कभी भी टफ क्वेश्चन हो तो क्वेश्चन सिलेक्शन पे ज़्यादा ध्यान देना, मतलब टफ टफ क्वेश्चन स्किप करना और इजी क्वेश्चन को करना। लेकिन अगर कभी भी पेपर सिंपल आ गया तो उसमें फिर ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन तुमको अटेम्प्ट करने होते हैं। तो, अ, कल जो जेईई मेंस का पेपर आएगा उसको हम वापस से डिस्कस करेंगे। तब तक गुड बाय और thank you for giving your time.